नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करती हूं अपने YouTube channel education for India में। आज हम आप लोगों को Class 9 की जो NCERT की बुक है संचयन भाग एक, उसका लेसन नंबर 5 हामिद खां, उसके प्रश्न उत्तर के बारे में बताएंगे। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि हामिद खां ये जो इसके लेखक हैं वो है एस के पोटेकार जी। आपको इस कहानी का सारांश और थोड़ा सा इनके लेखक के बारे में हम आपको पिछले वीडियो में बता चुके हैं। यदि आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप उस वीडियो को जाके इस कहानी के सारांश के बारे में भी सुन लें और थोड़ा सा लेखक के बारे में भी जान लें। तो क्या होगा, आपको ये जो क्वेश्चन आंसर करेंगे ये अभी आपको लर्न करने में बहुत ही आसानी हो जाएगा। तो आपको ऊपर आई बटन पे इसका लिंक मिल जाएगा, अगर किसी ने नहीं देखा तो उस वीडियो को देख लें, और जिन्होंने देखा है उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है, हाँ, उन्हें क्वेश्चन आंसर इसको लर्न करने में थोड़ा भी प्रॉब्लम नहीं होगा, वो आसानी से लर्न कर सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लेखक का परिचय हामिद खां से किन परिस्थितियों में हुआ? तो इसका आंसर होगा कि एक बार लेखक गर्मियों की छुट्टी में कहाँ जाते हैं? गर्मियों का, गर्मी का महीना रहता है, उस समय वो तक्षशिला, पाकिस्तान का जो तक्षशिला है वहां पे खंडहर को देखने के लिए जाते हैं। गर्मी के महीने में वहां पे बहुत ज्यादा गर्मी रहती है, जिस, जिससे लेखक को बहुत ही भूख और बहुत ही प्यास लगा रहता है, जिससे लेखक का क्या हो रहा होता है, बुरा हाल हो रहा होता है। अब खाने की तलाश करते करते लेखक रेलवे स्टेशन के आगे बसे एक गांव की तरफ चल देते हैं, जो लगभग ये पौने मील की दूरी पर होता है रेलवे स्टेशन से। वो उधरी गांव की तरफ चलते चले जाते हैं। वहां पे जाके देखते हैं तो वहां बहुत ही तंग बाजार और बहुत ही गंदी गलियां रहती हैं। हम्म, खाने पीने का कहीं होटल भी नहीं दिखाई देता है उस गांव में। कहीं कहीं तो बहुत ही गंदी दुर्गंध भी आती है। अब लेखक को बहुत ही भूख और प्यास लगी रहती है, वो बहुत ही परेशान रहते हैं कि कहाँ खाएं। तभी एक दुकान से बहुत गरम-गरम रोटियों की खुशबू आती है और लेखक, जिसकी खुशबू से लेखक की भूख क्या होती है और भी बढ़ जाती है, और लेखक उसी दुकान की तरफ चलते चले जाते हैं। वहां पर खाने के लिए खाना मांगते हैं, तो वहीं पर लेखक के क्या हो जाता है, वहां पे वो जिस होटल में वो खाना मांगते हैं उस होटल में एक पठान वहां पे खाना बनाते रहते, रोटी बनाते रहते, जिनका नाम हामिद खां रहता है। और लेखक को वहीं पर हामिद खां से पहचान होती है। हामिद खां से वो बातचीत करते समय एक दूसरे की भावना का भी पता चल जाता है और प्रेम से वशीभूत होकर, मतलब प्रेम से इतना अच्छा लगता है उनकी बातों का, हामिद, हामिद खां की बातों का, हम ये लेखक की बातों का हामिद खां को इतना अच्छा लगता है कि वे दोनों एक दूसरे के क्या बन जाते हैं, मित्र बन जाते हैं। तो लेखक का परिचय हामिद खां से किन परिस्थितियों में होता है? जब लेखक कहाँ जाते हैं, गर्मी के महीनों में तक्षशिला पाकिस्तान के खंडर को देखने जाते हैं। वहाँ पे बहुत गर्मी रहती है, जिससे उनका भूख प्यास से बहुत ही बुरा हाल होता है और वो चलते चलते रेलवे स्टेशन से पौने मी-, पौने मील की दूरी पर एक गांव में चले जाते हैं जहाँ पे बहुत ही गंदगी रहती है, छोटी-छोटी गलियां रहती हैं, तंग बाजार रहते हैं, वहाँ पे कोई होटल भी नहीं दिखता है। तभी अचानक से एक गरम-गरम रोटियों की खुशबू आती है। लेखक उसी खुशबू की तरफ, उस दुकान की तरफ चले जाते हैं जहाँ रोटियां बनती हैं। उस दुकान में एक पठान जो है रोटियां बनाता रहता है जिसका नाम रहता है हामिद खां। लेखक वहीं पे एक दूसरे लेखक की हामिद खां से वहीं पे बातचीत होती है, पहचान होता है, एक दूसरे की भावना को समझते हैं और वे दोनों ही अच्छे मित्र बन जाते हैं। तो यह है इसका आंसर। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू, काश मैं आपके मुल्क में आकर यह सब अपनी आंखों से देख सकता। हामिद ने ऐसा क्यों कहा? अब हामिद ये बात बोलते हैं, काश मैं आपके मुल्क में आकर, अब हामिद तो कहाँ के रहने वाले हैं, तक्षशिला पाकिस्तान के रहने वाले हैं और लेखक जो है वो मालाबार हिंदुस्तान के रहने वाले हैं। तो कहते हैं कि काश मैं आपके मुल्क में आकर, मतलब मैं हिंदुस्तान में आकर यह सब अपनी आंखों से देख सकता। अब वो ऐसा क्यों कह रहे हैं, वो क्या अपनी आंखों से देखना चाहते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा कि हामिद खां को जब पता चलता है कि लेखक हिंदू हैं तो हामिद खान उनसे पूछते हैं कि क्या आप हमारे मुसलमानी होटल में खाना खाएंगे? मतलब लेखक तो को तो कुछ भी मालूम नहीं रहता है कि वो हिंदू है मुसलमान का है, लेखक तो डायरेक्ट खाना खाने चले जाते हैं। लेकिन हामिद खां जो होटल का दुकानदार रहता है उसको लगता है कि वो उसको हिंदू डाउट होता है, तो वो पूछते हैं कि आप हिंदू हैं तो क्या आप मेरे होटल में खाना खाएंगे? तभी लेखक उनको बताते हैं कि हमारे हिंदुस्तान में तो हिंदू मुसलमान के बीच कोई फर्क ही नहीं है, कोई अंतर ही नहीं है। हमारे यहाँ तो अच्छा पुलाव खाना हो या अच्छी चाय पीनी हो तो हम सब मुसलमानी होटल में ही जाके खाते हैं। हमारे यहाँ तो पहला मस्जिद भी ये कोडुंगल्लूर हिंदुस्तान में ही बना है। वहाँ हिंदू मुसलमानों के बीच दंगे भी नहीं होते हैं। हम सब एक साथ कैसे रहते हैं, मिलजुल कर रहते हैं। हामिद खां को लेखक की इन सब बातों पर एकदम विश्वास नहीं होता है। फिर भी लेखक के बोलने में उनको क्या सच्चाई नजर आती है कि लेखक सच बोल रहे हैं। तभी हामिद खां इन सब बातों को सुनकर उनको ऐसा लगता है कि काश मैं भी आपके मुल्क में जाकर यह सब देख सकता। क्यों? क्योंकि हामिद खां के जो मुल्क है पाकिस्तान है, वहाँ पे बहुत ही हिंदू मुस्लिम में दंगे होते रहते हैं, आगजनी होती रहती है। इसीलिए वो वहां जाकर, हिंदुस्तान में जाकर सब कुछ देखकर अपने मन को तसल्ली करना चाहते हैं। तो यही था कि हामिद खां ऐसा क्यों बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री कि हामिद खां को लेखक की किन बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था। तो कौन सी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था? अभी अभी मैंने आपको बताया कि लेखक हामिद खां से कहते हैं कि हमारे यहाँ बढ़िया खाना खाना हो तो लोग मुसलमानी होटल में जाते हैं, तो वहां पर हिंदू मुसलमान में कोई फर्क नहीं होता है, हिंदू मुसलमान के बीच दंगे भी न के ही बराबर होते हैं। यह बात सुनकर हामिद खां को विश्वास नहीं हो रहा था, तो वह लेखक के यहाँ जाकर अपनी आंखों से यह सब देखना चाहते थे। तो अभी अभी ऊपर के आंसर में भी हमने आपको यही बताया कि उनको किस बातों पे विश्वास नहीं हो रहा था कि हमारे हिंदुस्तान में जो हिंदू मुसलमान में इतने प्रेम होते हैं, हम सब मिलकर रहते हैं, उन्हें हामिद खां को इन सब बातों पे विश्वास नहीं हो रहा था।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि हामिद खान ने खाने का पैसा लेने से इनकार क्यों किया? ये भी हम आपको सारांश में बताए थे, अच्छे से समझाते हैं। यदि आप सारांश सुने होंगे, वो वीडियो देखे होंगे, तो आपको इसका आंसर जरूर पता होगा कि हामिद खान ने खाने का पैसा लेने से इनकार क्यों किया। तो चलिए, नहीं भी देखे तो हम आपको बताते हैं। हामिद खां को इस बात की खुशी थी कि एक हिंदू व्यक्ति ने उनके होटल में आकर खाना खाया, क्योंकि वहां पर क्या था, हिंदू मुस्लिम में दंगे होते थे, हिंदू हिंदू के होटल में, मुस्लिम मुस्लिम के होटल में। तो उनको खुशी हो रही थी कि आज हमारे हिंदू, एक हिंदू व्यक्ति ने आज हमारे होटल में आकर खाना खाया है। साथ ही वह लेखक को अपना मेहमान भी मान रहे थे। और जब हामिद खां को पता चलता है कि लेखक यहाँ हिंदू मुस्लिम, लेखक के यहाँ मतलब हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम मिलजुल कर रहते हैं, तो वह उनकी एकता का भी कायल हो जाता है। मतलब उनको इतना अच्छा लगता है कि वहाँ पे हिंदू मुस्लिम इतनी एकता से रहते हैं। इसलिए हामिद खान ने लेखक से खाना खाने के पैसे नहीं लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, मालाबार में हिंदू मुसलमानों के परस्पर संबंधों को अपने शब्दों में लिखिए। तो अभी अभी मैंने ऊपर बताया कि मालाबार में हिंदू मुसलमान दोनों हमेशा मिलजुल कर रहते हैं, उनके बीच आपस में दंगे भी नहीं होते हैं, दोनों के धर्मों के बीच भी कोई भेदभाव भी नहीं होता है। वहां पर अगर बढ़िया पुलाव खाना हो या चाय पीनी हो तो हम हिंदू भी कहाँ जाते हैं, उसी मुसलमानी होटल में जाते हैं। तो वहां पर इस तरह का मालाबार में मतलब इस तरह का आपसी मेलजोल बना रहता है, आपसी मेलजोल का माहौल बना रहता है। तो यही है हिंदू मुसलमानों के बीच का परस्पर संबंध जो मालाबार में देखने को मिलता था। अब नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, तक्षशिला में आगजनी की खबर पढ़कर लेखक के मन में कौन सा विचार कौन था? इससे लेखक के स्वभाव की किस विशेषता का परिचय मिलता है? मतलब यहाँ पे बोलना है कि जब लेखक खबर पढ़ते हैं कि तक्षशिला में आगजनी हो गई है तो उनको एक विचार आता है, इससे लेखक में किस लेखक का कौन सा ऐसा विशेषता का पता चलता है। तो तक्षशिला में जब आगजनी की खबर पढ़ते हैं, वहां पे जब दंगे हो रहे हैं, चारों तरफ आग आ, आग लगाया जा रहा है, ऐसा खबर पढ़कर लेखक को हामिद खां का ध्यान आ जाता है, याद आ जाता है कि जहां लेखक ने बड़े अपनेपन से वह उनके होटल में क्या किया था, खाना खाया था। अब खबर पढ़ते ही वह मन ही मन कहने लगते हैं कि भगवान करे कि हामिद खां को उस आगजनी में कुछ न हो और वो सुरक्षित रहें। तो लेखक की इसी प्रार्थना से उनके अंदर उपस्थित, अब लेखक इस तरह की प्रार्थना कर रहे हैं पाकिस्तान के एक मित्र के लिए, तो लेखक के अंदर एक धर्म की, एक जो धार्मिक एकता है उसकी भावना का क्या हो रहा है, हमें पता चल रहा है। उनके अंदर हिंदू मुसलमानों में कोई अंतर नहीं है, इसका भी पता चल रहा है और वह एक अच्छे इंसान है।
तो आशा करती हूँ कि आपको ये सभी प्रश्न उत्तर अच्छा लगा होगा। प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक भी जरूर करें, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और यदि आपको ये प्रश्न उत्तर टेक्स्ट के रूप में भी चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट में भी जाकर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम आपको अपने वेबसाइट का लिंक दे देंगे, आप वहीं पर जाकर वेबसाइट में क्लिक करके आप इस क्वेश्चन आंसर को टेक्स्ट के भी रूप में प्राप्त कर सकते हैं, वहाँ से आप देख भी सकते हैं। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।